नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। और आज के वीडियो का विषय है कि मार्च में कौन-कौन सी सब्जियाँ लगाई जाएं। फरवरी मार्च में गर्मियों की सब्जियों की बुआई होती है, तो बेहतर तो यह है कि फरवरी में बुआई हो जाना चाहिए, जब टेम्परेचर कम होता है तब हमारी फसल के रिज़ल्ट अच्छे आते हैं। पर फिर भी अगर आप चूक गए हैं अभी तक लगाने से, तो आप अभी कौन-कौन सी सब्जियां लगा सकते हैं इस विषय में बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अडेनियम जो बहुत अच्छे से खिल रहे हैं, मैं एक बार वो सारे अडेनियम आपको दिखा देती हूँ और फिर स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ सारी सब्जियों के नाम जिन्हें हम उगा सकते हैं। और बेहतर तो ये है कि अगर आप आपके यहाँ कोई आसपास नर्सरी है और तैयार सीडलिंग मिल जाती है, तैयार पौधे मिल जाते हैं, तो वो लाकर लगाएंगे तो आपका 15 से 20 दिन का बल्कि 25 दिन का समय बच जाएगा। और अगर नहीं है तब भी कुछ सब्जियां सब्जियों की आप सीड सोइंग अभी कर सकते हैं। और एक बार देख लीजिए बच्चों की मस्ती और ये अडेनियम। जबकि अडेनियम का फरवरी मार्च में प्रूनिंग की जाती है, फरवरी में फरवरी के आखिरी सप्ताह में प्रूनिंग हो जाती है, पर मेरे अडेनियम इतने ज़्यादा खिल रहे हैं कि मेरी हिम्मत नहीं हो रही कि मैं इनको काट दूं, और मुझे लग रहा है कि अभी चलने देती हूँ। कुछ टहनियाँ जिन पर फ्लावर नहीं है या कुछ प्लांट ऐसे हैं जिनमें फ्लावरिंग कम है, मैं उनको तो काटूंगी। और मेरे अडेनियम क्यों इतने खिलते हैं, अगर आप लोग ये जानना चाहते हैं इतने हेल्दी कॉडेक्स कैसे हैं, तो मेरे चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। अडेनियम केयर के नाम से कई वीडियो पड़े होंगे और वो आपको मिल जाएंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे अडेनियम क्यों इतने अच्छे खिलते हैं। और चलिए अब हम बात कर लेते हैं सब्जियों के बारे में। तो सबसे पहली सब्जी का नाम है भिंडी। और गर्मी में भिंडी बहुत आसानी से उगाई जा सकती है। इसके लिए मिट्टी वेल ड्रेन्ड चाहिए। कुछ किस्में होती हैं जो गर्मियों के हिसाब से बनाई जाती हैं, और इन्हें हम ऐसे पॉली बैग में भी हम सीड सोइंग कर सकते हैं अगर हमारे पास क्यारी तैयार नहीं है। और इसकी डायरेक्ट सीड सोइंग भी होती है। देखिए मैंने डायरेक्ट क्यारी में की है, एक साथ ही लगाए हैं। और आप जो कागज़ के ग्लास आते हैं चाय पीने वाले, उनमें भी लगा सकते हैं, और फिर आपकी जब क्यारी तैयार हो जाए तब आप कर सकते हैं। और भिंडी की फसल हमको 45 से 50 दिन में मिल ही जाती है। और खाद की जहाँ तक बात है मिट्टी में, तो मैं इसमें तीस परसेंट गोबर खाद डालती हूँ। दूसरी सब्जी है बैंगन। बैंगन पूरे साल उगता है। भिंडी जैसे साल में दो बार करते हैं, बैंगन तो पूरे साल उगता है। बरसात में भी बो सकते हैं और अभी भी बो सकते हैं। बहुत गर्मी और बहुत ठंड में सीड अंकुरित नहीं होते, बस वो छोड़कर बैंगन पूरा उगता है। ये देखिए सीडलिंग तैयार है। और बैंगन को तो मैं ये करती हूँ कि मैं किस्तों में इसके पौध डालती रहती हूँ। तो आपकी एक, एक बार की जो छोटी पौध होती है, ये देखिए मेरी ये बड़ी पौध है, और फिर मैं मेरे आसपास जो मेरे परिचित हैं उनमें बांट देती हूँ। इतनी पौध का क्या करूँगी, एक फैमिली के चार, चार पौधे बहुत होते हैं ये, और उससे पहले के बड़े वाले बोरियों में बैंगन है, इनकी मैंने कटिंग कर दी है।
बैंगन की मिट्टी के बारे में हम बात करते हैं।
ये दरअसल सर्दियों के लगाए हुए बैंगन है। और अगली सब्जी, सब्जी है मिर्च। तो बैंगन और मिर्च इन सब के लिए एक सी मिट्टी लगती है, थर्टी परसेंट गोबर की खाद। और मिर्च भी हाँ, बरसात में लगाई जा सकती है और अक्टूबर नवंबर में भी लगती है और अभी भी लगा सकते हैं। सीड की बात करूँ तो उन्नत किस्म की हो तो अच्छा है। किचन से आप सीड न लें, कई बार उसमें रोग भी बहुत आते हैं और अच्छी फलवार ना होती है। और मिर्ची की अच्छी फलवार के लिए आप इसके मिट्टी में थोड़ा राख ज़रूर डालें और इस पर राख समय समय पर छिड़कते रहें तो इसमें लीफ कर्ल का रोग कम आता है। और अगर आ भी जाए तो बीच बीच में लहसुन मिर्च अदरक की चटनी भी छिड़कते रहें। इसको फुल सनलाइट चाहिए, इसको इसकी मिट्टी हमेशा मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। जब एक बार पानी डाल दें और सूख जाए तभी दोबारा पानी डालें। ज़्यादा वाटरिंग से मिर्च बैंगन के फूल झड़ जाते हैं, ये एक टिप है, आप ध्यान रखें। मिर्च है या बैंगन है, अगर आपके फूल आ रहे हैं, पीले होके फूल झड़ रहे हैं, तो कई बार अधिक पानी भी होता है, कई बार कुछ प्रोटीन्स की, कुछ पोषक तत्वों की कमी होती है, तो मिट्टी अच्छी बनाएंगे तो आपकी वो कमी दूर हो जाएगी। एप्सम सॉल्ट भी कई बार मैग्नीशियम की कमी को पूरा करता है, एप्सम सॉल्ट भी थोड़ा डालेंगे तो आपकी अच्छी फलवार हो जाएगी। बाकी मिर्च अगर एक बार अच्छी फल जाए तो उसके बाद इसमें दोबारा अच्छे से खाद देना चाहिए। ये भी मैं किस्तों में लगाती हूँ। ये देखिए मझोली साइज की है और मेरी नर्सरी भी तैयार हो रही है। और अगली सब्जी है लौकी या घिया। ये गोल वाली लौकी है। इस समय आप बेल वाली सारी सब्जियां लगा सकते हैं, पर इनके लिए नेट ज़रूरी है। मिट्टी बहुत रिच चाहिए, आप फोर्टी परसेंट खाद डाल दें, फिफ्टी भी डाल देंगे तो चलेगा। बेल वाली सारी सब्जियों को बड़ा कंटेनर, हाँ और मैं कंटेनर बताना भूल ही गई, मिर्च बैंगन के लिए भी कम से कम अठारह इंच का, भिंडी के लिए भी कम से कम अठारह इंच का। बहुत छोटे कंटेनर में नहीं लगाएं, भिंडी भी नहीं होगी, मिर्च भी नहीं होगी, बैंगन भी नहीं होगा। और लौकी के लिए तो और बड़ा, चौबीस बाई चौबीस का हो, ड्रम कटा हो, आधा हो, आप देख रहे हैं ना, या फिर कट्टा हो। तो कट्टे में भी अगर हम लौकी, तोरई, करेला और लौकी, तोरई, करेला, टिंडा विंडा उगाते हैं, बेल वाली जितनी भी सब्जियां उगाते हैं तो कट्टे में भी एक या दो ही फ्रूटिंग आती है, बहुत नहीं आती है। तो अगर कट्टे में लगा रहे हैं तो लाइन से चार पांच कट्टे लगा दें तो हर कट्टे में अगर दो फल भी आपको मिले, तीन फल भी अगर मिले तो आपके पास एक अच्छी खासी फसल तैयार हो जाएगी। बेल वाली सब्जियां फरवरी के पहले सप्ताह में लग जाती हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन आप लगा के लगा के देखते रहिए। अगर ये अभी नहीं फली और बेल फैल गई तो कोई बात नहीं, ये जुलाई अगस्त आते ही बरसात में आपको फल देने लगेगी। तो लगा तो आप दीजिए, ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि लगाना नहीं है। बस मई जून में कोई सीड सोइंग नहीं होगी, मार्च के तो आखिरी सप्ताह तक हम लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने ककड़ी भी लगाई है और ये अगली सब्जी है ग्वारफली। ग्वारफली के लिए बिल्कुल सही समय है, अभी आप ग्वारफली लगा सकते हैं। इसके लिए तो आप खाद नहीं भी होगी मिट्टी में, सिंपल गार्डन सॉइल में लगाएंगे तो भी हो जाएगा। है आप पे खाद तो दस परसेंट डाल दें। साधारण जो हमारे यहाँ गांव में खेतों में जो ऊसर ज़मीन होती थी, जो कंकरीली पथरीली, उसमें भी ये ग्वारफली हो जाती है। अगली सब्जी है टमाटर। ये मेरे पास <laughs> छोटे वाले हैं, आप कोई से भी टमाटर लगा सकते हैं। टमाटर में एक ख़ास बात बताऊं, अगर जब ये फ्लावरिंग कर रहा है और टेम्परेचर पंद्रह से पच्चीस डिग्री के बीच नहीं है तो ये पॉलिनेट नहीं होगा, फल नहीं लगेंगे। पेड़ होगा टमाटर का, फूलेगा, हरा भरा पेड़ रहेगा और फल नहीं लगेंगे, तो आप ध्यान रखें टमाटर में। और ये है फ्रेंच बीन, फ्रेंच बीन भी लगा सकते हैं आप अभी। इसको भी थोड़ी ठंडा वातावरण चाहिए होता है तो ये नेट के नीचे रखें आप। बहुत गर्मी हो तब आप भिंडी छोड़कर बाकी बेल वाली सब्जियां, मिर्ची, भिंडी और बैंगन छोड़कर ये तीनों बिना नेट के हो जाएंगे, बाकी सबके लिए नेट लगाएं। और क्या-क्या लगा सकते हैं देखिए, अगर आप पास जगह है तो तरबूज, खरबूज, ककड़ी, टिंडा, एक बार फिर रिपीट करती हूँ, लौकी, तोरई, पालक की भाजी, धनिया पत्ती और चौलाई की भाजी, लाल भाजी, ये सब आप लगा सकते हैं। नौनिया की भाजी आती है वो भी लगा सकते हैं। ये कप में मेरी कुछ कुछ नर्सरी तैयार हो रही है। मैं नर्सरी बहुत सारी डाल देती हूँ, फिर मैं देखती हूँ जब जब जो जो होता है वैसा मैं मैनेज करती हूँ। और कुछ कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो नर्सरी बहुत अच्छी उगती है, थोड़ा बड़ा होके उनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होती, तो मैं ज़्यादा इसीलिए लगाती हूँ ताकि मुझे लास्ट में कुछ बेलें ज़रूर मिल जाएं। ये देखिए लाल भाजी भी डाली है मैंने, छोटे से पैकेट में डाली है। धनिया पालक भी लगा सकते हैं, पर इनके लिए भी नेट चाहिए, बिना नेट के ये सब्जियां नहीं होंगी। तो उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो प्लीज़ मुझे कर ही लें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।